जय श्री कृष्णा सभी को। तो बस अब सुबह सुबह मैं आ गई हूँ छत पर कुछ अपनी बागवानी से संबंधित काम करने के लिए। तो देखिए मिट्टी मैंने परसों सुखा दी थी, इसमें चींटियाँ हो गई थी बहुत सारी। तो देखिए ये चाक का मैंने जो लक्ष्मण रेखा आती है, सॉरी चाक नहीं लक्ष्मण रेखा, उसको मैंने पूरा घेरा बना दिया था। और ये मिट्टी में जो पौधे की जड़ दिख रही है ना, उसमें डालूँगी। तो इसमें यहाँ टमाटर का पौधा लगा है और देखिए इसमें ये जड़ दिखने लग गई थी। तो बस मैं इसके ऊपर मिट्टी डाल दूँगी। उससे क्या होगा कि थोड़ी सी फ्रूटिंग अच्छी होगी। और अधिकतर हम जब ऐसे बोरी में इस तरह से हम पौधे लगाते हैं तो ये पानी वगैरह डालते हैं ना, तो जड़ दिखने लग जाती है, क्योंकि थोड़ी मिट्टी इधर उधर हो जाती है। तो हमें एक आध महीने में मिट्टी डालनी ही पड़ती है। तो बस मैं आज सुबह से यही काम करने लग गई थी। और ये एक नाग चंपा का पौधा है, इसमें भी मैंने मिट्टी डाली थोड़ी सी। और इसी में एक गेंदे का पौधा भी लगा हुआ है। और बस उसके बाद हम लोग हार्वेस्ट करने लग गए थे बैंगन। तो देखिए कितने अच्छे बैंगन लगे हैं। और ये बैंगन का पौधा बहुत ही अच्छा है, इसमें बहुत फ्रूटिंग हुई है, बहुत बैंगन लगे थे, हमने बहुत खाए हैं इस पौधे के। लेकिन चींटियाँ इस बार मेरी छत पे बहुत चींटियाँ हैं। और देखिए इसमें भी चींटियाँ बहुत सारी है। ये बैंगन के पौधे में भी, हर चीज़ में चींटी, हर पौधे में चींटी है इस बार मेरे यहाँ, और ख़त्म ही नहीं हो रही है। मैं ये जो लक्ष्मण रेखा आती है उसको भी घिस देती हूँ, उसका चूरा करके भी डाला है, लेकिन ख़त्म नहीं हुई है। और देखिए ये बैंगन और लगे हैं, बहुत सारे लगे थे। और ये बैंगन बहुत टेस्टी वाला बैंगन है, बहुत अच्छा बैंगन था ये। और इसके बाद करेले लगे हुए थे, तो दो करेले तोड़ लिए हमने। और देखिए ये karela एक भूल गए थे तो पीला हो गया था, और एक gilki निकली है और इसमें भी चींटी थी। और फिर थोड़े बहुत हमने टमाटर तोड़े। इस बार टमाटर बहुत कम है, पिछले साल तो मेरे यहाँ बहुत टमाटर थे, लेकिन इस बार बहुत कम टमाटर है, कहीं-कहीं लगे हुए हैं। और बस थोड़े से हमने टमाटर भी तोड़ लिए हैं, देखिए ये। और उसके बाद फिर आ गए थे हम, ये जो मिर्ची का पौधा है इसमें मिर्ची लगी हुई थी और मैं दो तीन दिन से छत पे नहीं आई थी, तो कुछ मिर्चियाँ लाल हो गई थी। तो बस हमने मिर्ची की भी हार्वेस्टिंग कर ली। और देखिए इतनी मिर्ची निकली है। और बस जितनी भी पौधे में लगी थी ना, हमने सब तोड़ ली थी, तो ज़्यादा नहीं लगी थी पर इतनी भी। और ये बहुत तीखी वाली मिर्ची है। और उसके बाद फिर हमने तोड़े हैं kundru.
तो kundru भी अच्छे बड़े हो गए थे। अगर इनको फिर हम टाइम से नहीं तोड़े तो एकदम लाल हो जाते हैं और कोई काम के नहीं रहते। तो बस मैंने kundru भी तोड़ लिए, क्योंकि इतनी सब्ज़ी तो एक दिन में मैं बनाऊंगी नहीं, पर आराम से इसमें भी और इतने kundru निकले भी नहीं है कि एक बार की सब्ज़ी बने। बस इसमें आलू वगैरह डाल के फिर बनाऊंगी। तो देखिए इतनी सारी हार्वेस्टिंग की है आज हमने। बैंगन, kundru, karela बस दो ही निकले हैं और gilki भी एक निकली है।
तो देखिए ये आज की हमारी हार्वेस्टिंग है। पांच भटे निकले हैं और इतने सारे kundru, टमाटर, karela दो ही निकले, बाकी पक गए थे और एक gilki. और इधर मैं ये फूल तोड़ के और ये मैं फूल तोड़ के ले आई थी, पांच रंग के फूल हो गए हैं। और देखिए अपने घर की जो हम ये चीज़ें हार्वेस्ट करते हैं, फूल तोड़ते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं।
आज का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। जय श्री कृष्ण।